एग फ्राइड राइस मशीन रांची नाम के गाउं में मिश्रा नाम का एक आदमी एग फ्राइड राइस के दुकान चलाया करता था उसके पास खाना बहुत अच्छा मिलने की वज़े से हमेशा लोगों से भरा रहता था मिश्रा के पास हमेशा चार वरकर्स काम करते रहते थे एक दिन मिश्रा के पास एक रसो या अनिल लाया अब मिश्रा से अनिल भाईया लोग बहुत बढ़ गया है आनलाइन ओडर्स के लिए भी बहुत लोग आ रहे हैं रेट बढ़ाओ भाई अच्छा होगा और चार लोगों को काम पर लगा सकते हो मिश्रा भाई ये ओडर्स तो हमेशा से ही रहते थे ना रेट बढ़ा कर लोगों पर भार हो ये मुझे पसंद नहीं है हम ही कुछ ना कुछ कर लेंगे अनिल देखो भाई कब तक आप यूँ लाब बिना लिए हमें पैसे कम देने का ऐसे कारण बनाते रहोगे लोग जब हमारे पास आ ही रहे हैं तो पैसे ले लेने चाहिए बस ऐसे ही रहा तो मेरा आपके पास काम करना मुश्किल है मैं अब नौकरी बदल देता हूँ फिर यूं कहा अगले दिन से फिर अनिल और उसके आदमी मिश्रा नूरस शौप पर आना बन कर दिये इससे बिचारा मिश्रा अकेले ही एक फ्राइड राइस को बड़े परेशानी से बनाने लगा इदिन मिश्रा जब तक दुकान पहुंचा तब तक उसका बेटा विक्रम एक फ्राइड राइस मश्रीन को लाकर उसमें फ्राइड राइस बना रहा था उसे सारे लोग ठहर कर अजीब तरीके से देख रहे थे अब विक्रम के पास आकर मिश्रा बेटा अच्छी नौकरी चल रही थी तुमारी ये सब क्या है विक्रम पिता जी आपकी मदद में आना भी तो मेरा ही काम है वरकर्स के बिना जो परेशानी हो रही है मैं कबसे देख रहा हूँ देखो करेक्ट टाइम पर हमारा ये मिश्रीन तयार हुआ अब बस एक और इंसान हो तो बस ये मिश्रीन सब कुछ कर लेगी विक्रम ठीक है पिता जी आप ये सब सोच रहे हो अच्छा है लेकिन अब तुम्हारे पास इतने समय से काम कर रहे हैं लोग वैसे क्यों नहीं सोच रहे हैं चुप चाप चले गए न यूं कहा पता नहीं रे ये मशीन ये सब मुझे नहीं पता दो दिन बैट कर सिखाओ देखते हैं यूं कहा इससे विक्रम पास में रहकर पिता को एग चिकेन फिश प्रॉंस अलग-अलग किसम के फ्राइड राइस मशीन में कैसे तयार करना है सब सिखाया लोग उस फ्राइड राइस मशीन को देखकर विक्रम की खुद प्रशन सा कर रहे थे और तो और उसे बीटेक एग फ्राइड राइस ऐसा नाम भी रख दिये ऐसे कुछ दिनों में मिश्रा को विक्रम फ्राइड राइस मशीन के बारे में सब सिखा दिया एक दिन रात को विक्रम मिश्रा घर जा रहे थे तब अनिल और उसकी आदमी उनके पास आए अब मिश्रा से अनिल भाया कही जगा पर घुमे लेकिन आपके जैसे कोई नहीं है हमें काम पर ले लो ना भाई यूँ कहा तब विक्रम भाई आप जो काम कर रहे थे वो मशिन करने लगे हैं अब आपकी ज़रुरत नहीं है दूसरी जगा काम कर लीजिए कहकर पिता को उसके बाइप पर ले गया ऐसे दो दिन होने के बाद एक दिन रात को आलने और उसके आदमी चोरी छिपे मिश्टा के दुकान पर आए और उस मशीन को खराब करने के लिए सोच रहे थे तब ही उन्हें आगे विक्रम मिश्टा दिखाए दिये अब पिता से विक्रम देखा जैसे मैंने कहा ये अब इस मशिन को खराब करने आये हैं और आप अब भी रोज कहते रहते हो कि इन्हें काम पर लगा दो विक्रम बेटा हमें माफ करो बेटा सच में कोई काम नहीं मिल रहा था इसलिए ऐसे करें जान मूच कर नहीं हमें सबक मिल गया है फिर कभी ऐसे नहीं करेंगे यूं कहा तब मिश्रा रे इनका मूँ देख नहीं सकता ठीक है कल से काम पर आजाओ जाओ कहा तुभे खुशी से चले गए वो देखकर विक्रम मिश्रा मुस्कुराने लगे फिर उसके बाद से अनिल वाले भी अच्छे से काम करने लगे और एक फ्राइड राइस मशीन से और जादा लोगों को फ्राइड राइस सप्लाई करने लगे